स्वागत है आप सभी का फाइव मिनट कंसेप्ट के इस नए सीरीज़ में। ये सीरीज़ का चौथा वीडियो है और इस सीरीज़ में हम लोग बहुत ही कम समय में बहुत ही अच्छे अच्छे टॉपिक के ऊपर बात करते हैं और आपको बहुत सारी नई कंसेप्ट सिखाते हैं। आज के इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं fluorescent lamp के बारे में, जिसे कॉमनली हम tubelight बोलते हैं। तो इस tubelight में आपने कुछ इस प्रकार का डिवाइस लगा हुआ देखा होगा, इसे हम starter बोलते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि ये starter होता क्या है, करता क्या है, हम इसे क्यों यूज़ में लेते हैं और अगर starter को यूज़ में ना ले तो क्या हमारा tubelight काम करेगा, करेगा तो क्यों, नहीं करेगा तो क्यों, सारी बातें इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। हो सकता है आपने इससे रिलेटेड वीडियोस देखी होगी, पर इस वीडियो को देखने के बाद आपके कंसेप्ट में और भी ज़्यादा क्लियरिटी आएगा और मैं प्रॉमिस करता हूँ इस वीडियो को आप पूरा देखिए, आपको कुछ नया तो क्या बहुत कुछ सीखने मिलेगा। अच्छा भैया, ये starter होता क्या है? Starter एक प्रकार का स्विच है। जैसे हमारे घर में स्विच बोर्ड्स में स्विचेस होते हैं, जितने भी इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेज हैं, जितने उपकरण हैं, उसको पावर देने के लिए, उसको ऑन ऑफ करने के लिए हम उसको यूज़ में लेते हैं। उसी प्रकार से जो है ये भी एक स्विच है, ये स्पेशल टाइप का स्विच है। अच्छा, उसको तो हमें समझ में आता है कि उसको हम लोग मैनुअली ऑन करते हैं हाथों से अपने, इसको कैसे ऑन ऑफ करते हैं? इसको हम ऑन करते हैं हीट की मदद से, गर्मी की मदद से। तो ये हीट कहाँ से देते हैं? क्या हम इसको आग में डाल देते हैं क्या? नहीं नहीं, आग में नहीं डालते, हम एट नाइन का कंसेप्ट यूज़ करते हैं, वही heating effect of electric current. अगर आपको नहीं पता तो टेंशन लेने की बात नहीं है, मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। अच्छा, एक बहुत ही कमाल वाली बात है इसके साथ, नॉर्मली तो ये ओपन रहता है और जैसे ही हम इसको हीट देते हैं ये बहुत ही जल्दी ये गर्म हो जाता है और ये ऑन हो जाता है। और जितना जल्दी ये ऑन होता है उतना ही जल्दी ये ठंडा हो जाता है, यानी कि ऑफ हो जाता है। यानी कि इसको हीट देंगे तो ये ऑन हो जाएगा, हीट नहीं देंगे तो ये ऑफ हो जाएगा। इसे हमको ठंड करने की ज़रूरत नहीं होगा, ये अपने आप ठंड हो जाता है और बहुत ही जल्दी होता है। इसलिए हम बोल रहे हैं इसकी जो ऑन ऑफ ऑपरेशन है बहुत स्पीड में होता है, बहुत जल्दी on off on off on off on off जो है उसको किया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें कैसे हो रही है इसको अच्छे से समझने के लिए आपको इस starter को खोल करके देखना पड़ेगा कि इसके अंदर क्या है और ये सारी चीज़ें जो है कैसे अंदर में काम कर रही है। तो जब उसको खोल करके देखोगे तो आपको दो चीज़ देखने मिलेगा, एक कैपेसिटर होता है और दूसरा एक बल्ब की तरह कुछ देखने आपको मिल रहा है यहाँ पे। तो ये जो बल्ब है इसको नियॉन बल्ब बोलते हैं। नियॉन बल्ब इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर जो है नियॉन गैस फील्ड होता है। अब देखिए इसके अंदर भी आपको कुछ देखने मिल रहा है। एक हमारा फिक्स कॉन्टैक्ट होता है, ये फिक्स कॉन्टैक्ट होता है और ये जो है मूवेबल कॉन्टैक्ट होता है। अब ये देखिए ये वाली जो है इसको हम बायोमेटालिक स्ट्रिप बोलते हैं। जो मूवेबल कॉन्टैक्ट है आपका वो बायोमेटालिक स्ट्रिप होता है। बायोमेटालिक स्ट्रिप क्या होता है? दो मेटल से मिलकर के बना हुआ है, इसलिए हम इसको बायोमेटालिक स्ट्रिप बोलते हैं। दो मेटल से मिलकर के बना हुआ है, ये आप देख भी पा रहे हो, नीचे एक मेटल दिख रहा है आपको, ऊपर एक मेटल दिख रहा है। और इसका खासियत है, इसका ये खासियत है कि जब आप इसको हीट करोगे तो ऊपर वाले जो मेटल है वो बेंड होगा, बेंड होकर के वो जो फिक्स कॉन्टैक्ट है उसके कॉन्टैक्ट में आ जाएगा, यानी कि वो स्विच ऑन हो जाएगा, यानी कि सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरीके से ये ऑन होता है।
अब सवाल ये आता है कि इसको हीट मिलता कहाँ से है, तो इसको समझते हैं। तो अगर आप starter को 220 वोल्ट का सप्लाई देंगे तो क्या होगा? तो देखिए, किसी भी चीज़ को अगर हम लोग वोल्टेज सप्लाई देते हैं तो वो करंट फ्लो होना चाहता है। करंट फ्लो होगा या नहीं होगा ये किस पे डिपेंड करता है? ये इस पे डिपेंड करता है कि हमारी सर्किट कंप्लीट है कि नहीं। अगर सर्किट कंप्लीट होगी, अगर हम वोल्टेज सप्लाई देंगे तो हमारी करंट फ्लो ज़रूर होगी। अगर नहीं कंप्लीट होता है, सर्किट ब्रेक होता है, कहीं से कनेक्शन टूटा हुआ होता है, तो हमारा करंट जो है वो फ्लो नहीं होगा। पर starter में अगर आप ध्यान से देखोगे, इस बल्ब के अंदर आप ध्यान से देखोगे तो इसके बीच में जो है कुछ गैप है। गैप है मतलब हमारी सर्किट इनकम्प्लीट है। इनकम्प्लीट है मतलब करंट फ्लो नहीं होगा। करंट फ्लो नहीं होगा, इसको और अच्छे से अगर समझोगे करंट फ्लो क्यों नहीं होगा, क्योंकि उस गैप के बीच में जो है हमारा गैस है और ये जो गैस है वो एक इंसुलेटर है, ये इलेक्ट्रिसिटी को अलाउ नहीं करता है, ये जो है करंट को फ्लो नहीं होने देगा। जैसे हम कंडक्टर पढ़ते हैं ना, वैसे इंसुलेटर होता है। इंसुलेटर जो इलेक्ट्रिसिटी को अलाउ नहीं करता है। कंडक्टर क्या है, जैसे वायर, वायर जो है इलेक्ट्रिसिटी को अलाउ कर रहा था हमारा, और यहाँ पे इंसुलेटर जो अलाउ नहीं कर रहा था। तो फिर जब हमने ये वोल्टेज को दिया तो हमने कुछ ऐसा देखा कि ये जो गैस है वो आयोनाइज होना स्टार्ट हो गया और ये आयोनाइज हो गया। आयोनाइज होने की वजह से क्या हुआ, आयोनाइज होने की वजह से जो ये गैस थी वो अब गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हो गया, यानी कि वो अब इलेक्ट्रिसिटी को अलाउ कर रहा था। तो इस गैप के बीच से हमारी जो है करंट फ्लो होना स्टार्ट हो गए और ये जो करंट है आपको चिंगारी के फॉर्म में देखने मिल रहा था। वो करंट जो है आप देखते होगे, कभी आप लाइट ऑन करते होगे तो वो starter के अंदर आपको कुछ एक ग्लो दिखता है, तो वो जो ग्लो है वो यही था। तो वो जो है चिंगारी के फॉर्म में आपको दिखता है। ये जो इस, इसको स्पार्क बोलते हैं हम, स्पार्क की वजह से, चिंगारी की वजह से जो है हमारी बाईमेटेलिक स्ट्रिप वो गर्म होती है, वो गर्म होती है, वो जो है वो बेंड होगा, बेंड होकर के वो फिक्स कॉन्टैक्ट के कॉन्टैक्ट में आ जाएगा, कॉन्टैक्ट में आ जाएगा, यानी कि सर्किट कंप्लीट हो गया, सर्किट कंप्लीट हो गया, यानी कि करंट अब फ्लो होगा। तो करंट जो है बड़े ही मज़े से फिर उसके बाद दौड़ता है। तो इस तरीके से जो है हमारा हीट क्रिएट होता है। हीट किस लिए क्रिएट हुआ? वो स्पार्क की वजह से क्रिएट हुआ। स्पार्क क्यों हुआ? क्योंकि हमारी जो है गैस वो आयोनाइज हो गया। तो देखिए सर्किट तो कंप्लीट हो गया, स्विच हमारा ऑन हो गया, स्विच ऑन हुआ तो करंट बड़े ही मज़े से दौड़ रहा था। तो देखिए वो जो स्पार्क बना था हमारा वो भी ख़त्म हो गया। तो जैसे ही वो ख़त्म हुआ हमारा जो बायोमेटालिक स्ट्रिप है वो ठंडा हो गया, ठंडा हो गया, वो अपने ओरिजिनल पोजीशन में आ गया, यानी कि पहले जैसा था वो वैसा ही हो गया, यानी कि फिर से हमारा सर्किट जो है वो डिसकनेक्ट हो गया, यानी कि करंट का बहाव फिर से रुक गया। और फिर जैसे ही फिर ऐसा हुआ, फिर उसके बाद उसके बीच का जो गैस है वो आयोनाइज हो गया, फिर स्पार्क हुआ, फिर ये स्पार्क की वजह से जो है हमारी बायोमेटालिक स्ट्रिप गर्म हुई, फिर से वो जो बेंड हुआ, फिर से वो कॉन्टैक्ट में आया और फिर से जो है करंट दौड़ने लगा। फिर जैसे ही दौड़ने लगा फिर स्पार्क खत्म हो गया, स्पार्क खत्म हुआ, वो जो है कूल डाउन हुआ, कूल डाउन हुआ, वापस से अपने पोजीशन में आया। तो ये जो प्रोसेस है वो कंटिन्यू होता रहेगा जब तक हम सप्लाई उसको दे करके रहेंगे। तो इसलिए जो अगर आप सप्लाई को जोड़ कर रखोगे तो वो हमेशा जो है बंद ऑन बंद ऑन बंद ऑन, ये बंद ऑफ बंद ऑफ बंद ऑफ, ये होता रहेगा कंटिन्यूसली। तो इसका मतलब अगर इसके सीरीज़ में अगर आप एक बल्ब लगा देते हो तो वो सीरीज़ का जो बल्ब है वो भी बंद और चालू बंद और चालू होता हुआ आपको दिखेगा। तो ऐसा हम करके देख लेते हैं। इसका मतलब जो भी हमने थ्योरेटिकली अभी तक देखा उसका प्रैक्टिकल हो जाएगा।
तो हमारा सेटअप रेडी हो गया है और हम यहाँ से इसको पावर देने वाले हैं। और यहाँ पे मैंने 100 वाट का बल्ब लिया है, इसको सीरीज़ में जो है starter के साथ कनेक्ट कर दिया है और यहाँ से हम पावर देंगे और एक्सपेक्ट करेंगे कि हमारी जो लाइट है वो ऑन हो, ऑफ हो, ऑन हो, ऑफ हो। देखते हैं ये होता है कि नहीं। देखिए जैसा हम सोच रहे थे वैसे ही ये ऑन ऑफ ऑन ऑफ हो रहा है। हालांकि इतना नोटिसेबल नहीं है क्लियरली क्योंकि ये बहुत ही स्पीड में हो रहा है, फिर भी आपको समझ में आ गया होगा। तो आपको ये तो समझ में आ गया कि ये starter है क्या, करता क्या है और किस तरीके से ये काम करता है। अब ये starter को हम अपने fluorescent lamp में क्यों यूज़ कर रहे हैं, इसका यहाँ पे क्या रोल है, इसको हम समझते हैं। देखिए इसको अगर आपको समझना है तो आपको fluorescent lamp का वर्किंग को समझना पड़ेगा कि fluorescent lamp हमारा काम कैसे करता है। तो पहले मैं आपको थोड़ा थोड़ा बताता हूँ, एकदम शॉर्ट में मैं आपको बताऊँगा क्योंकि हमारा फोकस ज़्यादा starter में है आज। तो पहले हम क्या क्या यूज़ में लेते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं, क्या क्या हमारा मेन कॉम्पोनेंट है। तो ट्यूब तो हमारा है ही सबसे इंपॉर्टेंट, जो fluorescent lamp जिसको हम बोल रहे हैं, और starter है जिसके बारे में ऑलरेडी आप बहुत कुछ जान चुके हो, और तीसरा जो चीज़ है वो है हमारा ballast, जिसे choke भी बोलते हैं। अब देखिए और एक चीज़ बता दूं आपको कि ballast दो तरह का होता है, एक तो मैग्नेटिक ballast जो हम इसमें यूज़ करने वाले हैं और दूसरा जो है इलेक्ट्रॉनिक ballast जो आजकल हम यूज़ में लेते हैं। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक ballast को यूज़ में लोगे तो आपको अलग से जो है starter लगाने की ज़रूरत नहीं होगा, सारा जो सिस्टम है हमने इस ballast के अंदर कर रखा है तो और बहुत ही स्मूथली ये काम करता है। तो हम जो है मैग्नेटिक ballast के बारे में बात करते हैं। अब देखिए इसका सर्किट कनेक्शन कैसा वो मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो ट्यूब है और हमारा starter है ये दोनों पैरेलली कनेक्टेड होता है और इसके अक्रॉस में जो है हम सप्लाई देते हैं और सीरीज़ में जो है इन दोनों के सीरीज़ में हमारा कनेक्ट होता है ballast.
इस ट्यूबलाइट के बारे में थोड़ा और इन्फॉर्मेशन दे देते हैं आपको। देखिए इस ट्यूबलाइट में आपने देखा होगा कि दो दो टर्मिनल होता है दोनों तरफ, यानी कि टोटल चार टर्मिनल होता है और ये दोनों ही टर्मिनल जो है अंदर से वो इलेक्ट्रिकली शॉर्ट होता है, यानी कि कनेक्टेड होता है ये, और इसे हम इलेक्ट्रोड बोलते हैं और इस इलेक्ट्रोड को हम ऑक्साइड कोटिंग करते हैं। ये क्यों करते हैं आपको आने वाले टाइम में आपको समझ में आ जाएगा। अब इस ट्यूब के अंदर हम कुछ मिक्सर डालते हैं, गैसेस का मिक्सर डालते हैं, जैसे आपका आर्गन या क्रिप्टन, इन दोनों में से कोई भी आप ले सकते हो, और दूसरा मर्क्यूरी होता है। तो मर्क्यूरी भी जो एक्चुअली हम डालते हैं वो लिक्विड मर्क्यूरी डालते हैं, बाद में वो वेपराइज होता है और इसके साथ मिक्स होता है। तो आपको समझ में आ गया कि क्या क्या होता है इसके अंदर। और देखिए और एक इंपॉर्टेंट बात कि इस ट्यूबलाइट के जो अंदर वाला सरफेस है, इनर सरफेस है, उसको हम फॉस्फोरस कोटिंग करते हैं। फॉस्फोरस से जो है उसको कोटिंग करते हैं, क्यों करते हैं वो भी आपको समझ में आ जाएगा।
अब इसकी वर्किंग को अच्छे से समझिए, बहुत अच्छे से आपको समझ में आने वाला है। तो सबसे पहले क्या होता है कि हम 220 वोल्ट का सप्लाई देते हैं, तो ये 220 वोल्ट का सप्लाई देते हैं तो इनिशियली हमारा करंट फ्लो नहीं होता है। तो जो भी हमने सप्लाई दिया, ये पूरा जो सप्लाई है हमारे ट्यूबलाइट के अक्रॉस जाता है और हमारे starter के अक्रॉस जाता है, दोनों के अक्रॉस जाता है। क्यों भाई? क्योंकि हमारा ये पैरेलल कनेक्टेड, हम जानते हैं पैरेलल कनेक्टेड में हमारा जो टर्मिनल वोल्टेज होता है वो सेम होता है। तो जब भी किसी के भी अक्रॉस हमने वोल्टेज दिया, मैंने क्या बताया कि करंट फ्लो होना चाहता है, तो करंट फ्लो होगा कि नहीं होगा ये किस पे डिपेंड होता है कि हमारा सर्किट कंप्लीट है कि नहीं कंप्लीट है। तो आप देखिएगा हमने starter को तो पढ़ा ही है, पर इस ट्यूबलाइट का भी आप देखोगे तो ये भी जो है वो सर्किट कंप्लीट नहीं है, क्योंकि इसके अंदर का जो गैस है वो भी एक इंसुलेटर की तरह बिहेव करता है। तो इसकी
इसका जो इंसुलेशन है इसको भी गुड कंडक्टर में बदलने के लिए, इसकी भी जो गैस है उसको आयोनाइज करने के लिए आपको बहुत हाई वोल्टेज चाहिए। मतलब ये 220 वोल्ट में आपका काम नहीं होने वाला है, starter के केस में हो जाएगा वो अभी हम देखेंगे कैसे क्या हो रहा है, पर इसमें अगर आपको इसके अंदर का गैस को आयोनाइज करना होगा तो बहुत हाई वोल्टेज चाहिए। तो ये हाई वोल्टेज कहाँ से मिलेगा ये मैं अभी आपको बताता हूँ। देखिए तो दोनों के अक्रॉस हमारा वोल्टेज गया, तो इसके अंदर का तो हमारा जो है, इससे तो हमारा ट्यूबलाइट के अंदर से करंट फ्लो नहीं होगा, क्योंकि हमें पता है कि ये जो है फ्लो नहीं कर पाएगा। starter के अक्रॉस क्या होगा, starter के अक्रॉस हम जब हमारा वोल्टेज गया तो ये जो है ऑन हो जाएगा। क्यों ऑन होगा और कैसे ऑन होगा, इसके अंदर का क्या पूरा ऑपरेशन है वो आपको पता ही है कि गैस आयोनाइज होगा, फिर उसके बाद जो है करंट कैसे कैसे क्या होगा वो आपको अच्छे से डिटेल में पता है। तो ये ऑन हुआ तो करंट जो है फ्लो होना स्टार्ट होगा। तो करंट जब फ्लो होना स्टार्ट होगा तो जैसे ही करंट फ्लो होना स्टार्ट होगा फिर हमारा starter क्या करता है, वो रुक जाता है। जैसे ही रुकेगा करंट में इंटरप्शन आएगा तो हमारे सर्किट में हमने ballast लगा के रखा है, ये ballast, ये choke लगा के रखा है। अब देखिए इस choke के अंदर इसका कंस्ट्रक्शन आप देखेंगे तो इसके अंदर बहुत कॉइल जो है हमने लपेट करके रखा है। ये बहुत ही हाईली इंडक्टिव इन नेचर होता है। अब देखिए ये जो इंडक्टर होता है ना हमारे इलेक्ट्रिकल सर्किट में, ये बॉलीवुड का दबंग होता है, आप ऐसा समझ सकते हो। ये बोलता है भाई अगर तू चल रहा है तो चलते रह, अगर रुका है तो तू रुक के रह, मतलब हरकत नहीं करने का। मतलब अगर तू रुकेगा तो मैं तेरे को रुकने नहीं दूंगा, अगर तू चलेगा तो मैं तेरे को चलने नहीं दूंगा। अगर वो रुकता है, करंट चलते चलते अगर रुक जाता है तो वो क्या करेगा, वो करंट फ्लो करवाना स्टार्ट कर देगा। कैसे फ्लो करवाना स्टार्ट करेगा, बिना वोल्टेज के तो आएगा नहीं करंट,
तो वो खुद वोल्टेज को इंड्यूस करेगा और वो इस तरीके से वोल्टेज को इंड्यूस करेगा कि उस पर्टिकुलर डायरेक्शन में जो है करंट फ्लो होता ही रहे, और इसी को हम बोलते हैं लेंज़ लॉ। तो लेंज़ लॉ भी आपका समझ में आ गया। अब देखिए कितना वोल्टेज इंड्यूस करेगा ये डिपेंड करता है कि जो हमारा करंट जा रहा था वो किस रेट से, किस स्पीड से जो है वो रुक गया, यानी कि वो चेंज हुआ। इसको कैलकुलेट भी कर सकते हो, E is equal to L into D I by D T. और ये कोई नया फॉर्मूला नहीं है, ये हमारा फैराडेज लॉ से ही आया है। आपने अगर पढ़ा है E is equal to D phi by D T, तो वो जो फाई था वहीं पे आप phi is equal to L into I put कर दोगे तो आपका ये जो है इक्वेशन आपको मिल जाएगा। तो आपको समझ में आ गया कि कितना वोल्टेज ये इंड्यूस करेगा। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है ना, बहुत ही हाई स्पीड में जो है बहुत ही ज़्यादा रेट से करंट चेंज होता है। ऑलमोस्ट अगर आप डी टी को जो है आप ज़ीरो पकड़ लोगे तो इनफाइनाइट, आइडियली इनफाइनाइट वोल्टेज को ये इंड्यूस करता है, पर इनफाइनाइट नहीं होता प्रैक्टिकली, फिर भी बहुत ज़्यादा वोल्टेज होता है। ये इतना सफिशिएंट होता है कि हमारे ट्यूबलाइट के अक्रॉस अगर वो जाता है तो उसके अंदर की जो गैस है उसको आयोनाइज कर दे।
और ऐसा ही होता है जब हमारा starter ऑन होता है तो सर्किट से हमारा करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है, ये फ्लो होता रहता है होता रहता है, फिर अचानक जो है हमारा starter वो ऑफ हो जाता है। जैसे ही वो ऑफ होता है हमारे सर्किट में जो है करंट वो रुक जाता है, सडन चेंज होता है। और ये जो सडन वाली चीज़ है हमारे ballast को पसंद नहीं आता, वो चाहता है कि करंट फ्लो होता ही रहे, इसलिए वो बहुत ही हाई वोल्टेज को इंड्यूस करता है। और इस हाई वोल्टेज को हम टेक्निकल टर्म में सर्ज वोल्टेज बोलते हैं। और इस सर्ज वोल्टेज की वजह से जो है हम ट्यूब की जो गैस है उसको आयोनाइज कर देते हैं। अब देखिए आयोनाइज हो जाता है, यानी कि हमारे करंट को फ्लो होने का एक नया पाथ मिल जाता है। अब जो है हमारे पास दो पाथ है, एक ट्यूब के थ्रू और हमारा एक starter के थ्रू। तो अब करंट कौन से पाथ को फॉलो करेगा, वो ट्यूब के थ्रू जाएगा या starter के थ्रू जाएगा? अब इसको दो पाथ मिला तो देखिए करंट जो है हमेशा उसी पाथ को फॉलो करता है जहाँ पे उसको कम से कम रेजिस्टेंस का सामना करना पड़े, कम से कम उसको रुकावटें मिले, यानी कि वो लीस्ट रेजिस्टिव पाथ को हमेशा फॉलो करता है। ये हमेशा याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। तो करंट जो है हमारा ट्यूब के थ्रू जाएगा क्योंकि वहाँ पे उसको कम से कम रेजिस्टेंस मिलता है। इसी वजह से बोलते हैं कि अगर लाइट ऑन हो जाता है तो आप starter को खोल लोगे फिर भी हमारा जो लाइट है वो ऑन होता ही रहेगा, क्योंकि आइडियली जो है वहाँ से ज़ीरो करंट फ्लो होता है। तो आपको समझ में आ गया starter हम क्यों यूज़ में लेते हैं। इसको मेनली हम स्टार्टिंग पर्पज़ के लिए यूज़ में लेते हैं और ये कुछ नहीं, एक नॉर्मल स्विच जैसा ही है, बस इसको हमने choke के साथ ऐसे समझदारी चालाकी से हमने यूज़ किया है ताकि इस ट्यूब के अक्रॉस जो है बहुत ही हाई वोल्टेज को इंड्यूस करे, ताकि इसके अंदर की जो गैस है वो आयोनाइज हो जाए। अब देखिए ये जो आयोनाइज होता है ना, इसके दौरान, इस प्रोसेस के दौरान जो है बहुत सारी एनर्जी को ये रिलीज़ करता है और इस एनर्जी का फ्रिक्वेंसी जो होता है वो अल्ट्रावायलेट के कैटेगरी में आता है। इस वजह से आप बोल सकते हो कि ये अल्ट्रावायलेट रेस को इमिट करता है और इस अल्ट्रावायलेट रेस को जो है हम फॉस्फोरस कोटिंग की मदद से जो है हम विजिबल लाइट में कन्वर्ट करते हैं और इस तरीके से जो है हमारे लाइट हमें मिलता है और इस तरीके से हमारा fluorescent lamp काम करता है और इस वजह से, इस रीज़न से हम starter को यूज़ में लेते हैं। तो उम्मीद है आपके कंसेप्ट में ज़्यादा क्लियरिटी आया होगा, कुछ नया ज़रूर यहाँ से सीखने मिला होगा। अगर आपको video पसंद आया उसे लाइक करके बताएं और कुछ सवाल रह गया तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। मिलते हैं ऐसे किसी video में, till then take care, bye bye.